Subscribe कीजिए Technical Guruji चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए।
Namaskar Dosto, मैं गौरव आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं अपने चैनल Technical Guruji और बहुत ही नए फ्रेश कमाल एपिसोड में। और यहां पर दोस्तों आज मैं आपसे बात करने वाला हूं TG monthly smartphone round up video में इसी महीने लॉन्च हुए इन्हीं सभी ढेर सारे फोन्स के बारे में, जहां पर दोस्तों एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस दस फोन्स है मेरे सामने। वीडियो की काफी मजेदार दोस्तों, ऐसे में जल्दी से आगे बढ़ते हैं इस वीडियो में, चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों अगर इस वीडियो को शुरू करें उससे पहले आप जो है वो अभी का भी इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और बताइए कि आपको इस महीने में जितने भी फोन्स लॉन्च हुए हैं उनमें से सबसे बेहतरीन कौन सा लगा, नीचे कमेंट करते हुए। जहां पर दोस्तों हमसे करता हूं शुरुआत, अगर हम बात करते हैं इसके बारे में, जो कि यहां पर दोस्तों ये है हमारे पास में POCO M2 Pro। तो मतलब यार पोको का दोस्तों क्या कहना, वो था ना वो आलू डालो सोना निकल जाएगा ऐसी मशीन, तो मतलब लगता है कि भैया डालेंगे रेडमी और निकलेगा पोको। मतलब यार मतलब इतना कुछ एक्साइटमेंट ऐसे रहा ही नहीं है। लगता है कि मतलब यार हर एक फोन जो है वो रीब्रांडेड पे रीब्रांडेड पे रीब्रांडेड। तो यहाँ पर दोस्तों ये बिल्कुल वही Redmi Note 9 Pro वाला सीन हुआ है इसी फोन के साथ में। तेरह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी कीमत है। ऑल्दो कीमत के हिसाब से फोन जो है वो बिल्कुल ठीक ठाक लगता है देखने में, लेकिन अगर दोस्तों बात करें नए एक्साइटमेंट की तो यार ऐसा कुछ मिल नहीं रहा है। और इनफैक्ट जो वो क्लियर मास्टर वाला पूरा सीन है Xiaomi, Redmi, Poco वाले फोन्स में, उसको लेके अभी तक Xiaomi का कोई क्लियर स्टेटमेंट नहीं है MIUI के कुछ अपडेट्स को लेके। तो भी ऐसे में फोन तो ठीक लग रहा था, लेकिन वो जो था ना कि मतलब नया कुछ आएगा पोको में, यार वो कुछ नया दिखा नहीं, बस मतलब वही लगा कि बस थोड़ा बहुत कुछ कुछ चेंज किया हल्का फुल्का और लॉन्च कर दिया, वही आलू को सोना बना के, मतलब रेडमी को पोको बना के। तो वैसे तो फोन अच्छा है स्पेक्स के हिसाब से, लेकिन सिक्योरिटी को डेफिनेटली अभी फिक्स करने की जरूरत है। यहां पर दोस्तों मैं आपसे बात करता हूं उसके आगे तो हमारे पास में है Realme का C11। भाई मतलब समझ नहीं आया कि Realme की गिनती कहां गई, C3 के बाद में सीधा C11, उसके बाद में C15 भी आ गया इनफैक्ट, और बीच में बात कर रहे हैं कि C12 भी लेके आएंगे या C17 भी लेके आएंगे। तो मतलब ये दोस्तों जो फोन है ये C3 से कमजोर है अगर हम बात करें स्पेसिफिकेशंस की, because ये आता है Helio G35 के साथ में। अभी ऐसे में कीमत है इसकी 7499 से स्टार्टिंग, तो मतलब कीमत के हिसाब से आप ज़्यादा कुछ कंप्लेन कर नहीं सकते हो, मतलब ठीक ठाक है फोन ऑलरेडी अपनी प्राइस के हिसाब से। लेकिन अगेन यहाँ पे हालांकि Realme ने प्रॉमिस कर दिया है कि वो अगस्त तक जो है वो अपडेट दे देंगे अभी, जहां पे जो वो क्लीनर मास्टर वाला पूरा सीन है वो इस फोन से साफ हो जाएगा, और जो बाकी प्री इंस्टॉल्ड ऐप्स हैं उसके लिए भी वो एक OTA push कर रहे हैं। तो यार वो एक अच्छी बात है, मतलब कम से कम एक कंपनी ने बोल्ड स्टेटमेंट दिया है। लेकिन अगर आपसे बात करता हूं smartphone की इन टर्म्स ऑफ इसके जो था दोस्तों पुराना वर्जन, उससे इस वाले में क्या डिफरेंसेस हैं या क्या कुछ नया लेके आ रहे हैं, तो इतना कुछ खैर खास समझ में आ नहीं रहा है। मतलब Realme back to back बहुत बार सिमिलर फोन्स लॉन्च कर देता है, और मुझे पर्सनली इतना ये तो खैर चलो फिर भी छोटा है Realme कुछ फोन तो इतना बड़ा बड़ा लोगो होता है, तो यार इतना बड़ा बड़ा जो है वो मतलब ब्रांडिंग फोन पे खैर कुछ खास पसंद आती नहीं है। यहाँ पर दोस्तों अगर हम करते हैं बात, आगे बढ़ते हैं, तो यहाँ पे हमारे पास में है Realme का 6i।
Um, ये और Realme 6 मोर और लेस एक जैसी हैं, जहां पर दोस्तों इसमें सिंगल कैमरा है, उसमें ड्यूअल कैमरा था। ड्यूअल था क्या मतलब, कई बार तो लगता है ना कि मतलब वही जो आपको बोल रहा था कि मतलब ऑलमोस्ट सेम सेम फोन्स, कुछ कुछ चीज़ें बदल बदल के बस मार्केट में नया अभी सिक्स आई आ गया है, सिक्स एस आ जाएगा, सिक्स पी आ जाएगा, क्यू टी, मतलब अब, अब लगता है कि यार एक ही एक चीज़, मतलब वही 48 मेगापिक्सल्स का क्वाड कैमरा, वही यहाँ पे अपना display, वही यहाँ पे चार्जर, वही battery, वही सब कुछ सेम। तो ऐसे में ये है Realme का सिक्स आई। कीमत के हिसाब से ख़राब नहीं बोलूँगा, लेकिन then again ऐसा कुछ है ना एक्साइटमेंट अंदर से नहीं था। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बात करते हैं आगे तो ये है OnePlus NORD। अभी ऐसे में OnePlus NORD जो है वो अपनी कीमत के हिसाब से काफ़ी एक बैलेंस्ड फ़ोन लगता है। ऑल्दो यहाँ पे जो सिक्स सिक्सटी फोर जी बी वाला वेरिएंट है वो सितंबर तक अवेलेबल नहीं होगा, जिसकी शुरुआती कीमत है चौबीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। उसके अलावा एक है ट्वेंटी सेवन ट्रिपल नाइन, फिर एक है ट्वेंटी नाइन ट्रिपल नाइन। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप कंपेयर करते हैं इंटरनेशनल मार्केट से इसकी कीमत को लेके, तो डेफिनेटली इंडिया में ये दस से बारह हज़ार रुपये भी कम है अगर आप देखें कुछ वेरिएंट्स को। और ऐसे में परफेक्ट फ़ोन डेफिनेटली नहीं है, because इसके अंदर भी दोस्तों काफ़ी कमियां हैं। वन प्लस ने जो है वो काफ़ी चीज़ें कम प्रोवाइड करी हैं ताकि इसकी कीमत को इतना नीचे लेके आ सके, लेकिन स्टिल अपनी कीमत के हिसाब से एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है अगर आपको ऑक्सीजन ओएस पसंद है या अगर आपको वन प्लस ब्रांड पसंद है, जहां पे कोशिश की है कि काफ़ी कुछ चीज़ें वन प्लस इस एक फ़ोन में जो है वो पैक करके आपको दे पाए। यहाँ पर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं आगे तो बात करते हैं vivo के X50 और साथ में Vivo X50 Pro के बारे में। मतलब यहाँ पे ये दोस्तों फोन है स्पेशली Vivo X50 Pro, इसका जो कैमरा है ना मतलब वो डेफिनेटली बहुत बेहतरीन है। मतलब vivo ने बहुत यूनिक काम किया है अपने गिम्बल मैकेनिज्म के साथ में, और ऐसे में दोस्तों यहाँ पे आपको जो है वो पेरिस्कोप वाला ऑप्टिकल जूम वगैरह भी मिल जाता है। तो मतलब ऐसे में कैमरा के मामले में दोस्तों डेफिनेटली जो X50 Pro है वो बहुत बेहतरीन सा फोन है। X50 के अंदर भी हालांकि दोस्तों कुछ कुछ इंप्रूवमेंट्स किए गए हैं, और जो डिजाइन है दोनों फोन्स का, जो बिल्ड क्वालिटी वगैरह है, कंस्ट्रक्शन जो है वो बहुत प्रीमियम है। लेकिन ऐसे में फिर दोस्तों यहाँ पे प्रीमियम प्राइस भी है। जो X50 Pro है वो आता है 49,990 का, और इसमें जो X50 है उसके दो वेरिएंट्स हैं, 34,990 और 37,990 के। और यहाँ पर दोस्तों हमको मिलता है स्नैपड्रैगन 765G, जो कि एटलीस्ट X50 Pro में 865 तो होना ही चाहिए था। तो ऐसे में हालांकि खैर vivo के फ़ोन्स एक्सपेंसिव ही रहे हैं नॉर्मली अगर हम बात करें जो 25, 30, 35 हज़ार के फ़ोन्स आते हैं, तो उसके हिसाब से दोस्तों खैर कीमत है। मतलब कैमरा में डेफिनेटली मैं कहूँगा कि ये गिम्बल मैकेनिज्म वाला सिस्टम बहुत बेहतरीन है फोटोज़ या वीडियोज़ के लिए, लेकिन अगेन जो कीमत है वो ज़्यादा लगती है इन्हीं X50 और X50 Pro smartphones की। अगर दोस्तों हम बढ़ते हैं आगे तो यहाँ पे भैया निकल के आया हमारे पास में Redmi Note 9। ये जो फोन है ये भी मतलब अब बोल रहा हूं ना वो एक ही फैमिली है, Realme वाली बात है, वो Pro, Pro Max, S, nine, ये वो आई ए ए सब सब लगा देंगे भैया नाम के आगे। तो ऐसे में जो Redmi Note 9 है दोस्तों, ये जो है मतलब हालांकि कीमत अगर हमसे बात करता हूँ ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये की प्राइस के हिसाब से, तो मतलब एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहेगा इन टर्म्स ऑफ स्पेक्स दोस्तों अगर आप देखें। लेकिन फिर अगेन मतलब इससे बेहतर कोई थोड़े से पैसे ऐड करके पोको वाला फ़ोन क्यों ना खरीद लें, वो भी तो इसका कज़न ही है ना। लेकिन ऐसे में जी एटी फाइव दोस्तों आता है प्रोसेसर के साथ में ये फ़ोन, और मेन जो ग्राइप है वो यही है कि Xiaomi जो है वो अभी कुछ एकदम क्लियरली नहीं बोल रहा है, जो क्लीनर मास्टर वाला दोस्तों सीन है इस फोन में उसको लेके, मतलब ऐसा भी नहीं बोल रहा है कि भाई हम अपडेट दे रहे हैं, थोड़ा वेट करो या जो भी है, तो पता नहीं कि क्या बातें होने वाली हैं, तो थोड़ा सा वो भी दिमाग में आती है चीज़ें। अदरवाइज जो है वो अगर आप एक Xiaomi fan हैं तो ये एक और नया ऑप्शन आ गया है मार्केट में। यहाँ पर दोस्तों हम बात करते हैं आगे, तो ये है क्लियरली BTS fans के लिए Samsung Galaxy S twenty plus का BTS edition, कीमत है eighty seven thousand triple nine rupees. तो ऐसे में अगेन दोस्तों आप जानते हैं Samsung का जो एस ट्वेंटी लाइनअप है वो कंप्लीटली एक फ्लैगशिप फोन्स का लाइनअप है S twenty, S twenty plus और एस ट्वेंटी अल्ट्रा के साथ में। तो ऐसे में ये जो BTS edition अभी आया है नया, ये स्पेशली जो BTS fans हैं, जो बिल्कुल दोस्तों पर्पल आर्मी है, उसके लिए अच्छा फोन हो सकता है। अदरवाइज अगर आपको एक कलर पसंद है तो आप इस फोन को ले सकते हैं, या फिर आप वेट कर सकते हैं अपकमिंग नोट ट्वेंटी लाइनअप का, या फिर आप एस ट्वेंटी या फिर एस ट्वेंटी अल्ट्रा या जो आपका मन करे बेसिकली दोस्तों, क्योंकि ये सिर्फ एक एड ऑन है एक एक्स्ट्रा स्पेशल वेरिएंट के लिए, तो इसके लिए खैर ज़्यादा कुछ कहने को फिलहाल है नहीं। लेकिन यहाँ पर दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं आगे तो भैया बात करनी है इस फोन के बारे में, और ये दोस्तों मैं कहूँगा कि भैया बहुत ही बेहतरीन छक्का मारा है एसुस ने इसी ROG Phone 3 के साथ में। मतलब दोस्तों कीमत है फोर्टी सेवन ट्रिपल नाइन और इसका जो दूसरा वेरिएंट है ट्वेल्व टू फिफ्टी सिक्स वाला वो आपको मिलेगा फिफ्टी सेवन ट्रिपल नाइन का। मतलब इसमें क्या कुछ नहीं है यार, इसमें छह हज़ार एम एच की बड़ी battery से लेके Snapdragon eight sixty five plus one forty four hertz दोस्तों यहाँ मिल जाता है हमको सुपर एमोलेड स्क्रीन। उसके अलावा यहाँ पे एयर ट्रिगर्स भी इंप्रूव्ड हैं और स्पीकर्स बड़े शानदार से हैं, और ऐसे में दोस्तों अलग अलग multiple ports, accessories, RGB lighting, sixty four megapixels का ट्रिपल कैमरा सेटअप, ऐसे में दोस्तों मतलब इतनी सारी चीजें पैक कर दी ना इस फोन में। मतलब Performance के मामले में बिल्कुल लगता नहीं कि भैया कोई दूसरा फोन इस फोन को भी करंटली टक्कर दे सकता है एंड्रॉइड साइड ऑफ वर्ल्ड में। तो ये डेफिनेटली ROG Phone 2 से अगर आप कंपेयर करते हैं तो कीमत बढ़ी है इस फोन की, लेकिन दोस्तों भी ऐसे में ये जो वैल्यू प्रोवाइड करता है ना पचास हज़ार रुपए के अंदर, तो मतलब ये एक डेफिनेटली बहुत बेहतरीन सा ऑप्शन है। स्पेशली अगर आप एक गेमर हैं, अगर आपको Gaming फ़ोन चाहिए तो ROG Phone 3 दोस्तों जो है वो बहुत ही एक अच्छा ऑप्शन मैं जो है वो कहूँगा मार्केट में अवेलेबल हो गया है अभी एसुस की तरफ से। और ऐसे में दोस्तों अगर हम बढ़ते हैं आगे तो बिल्कुल ये ताज़ा ताज़ा है, बस कल ही लॉन्च हुआ है Samsung का Galaxy M31s। ये दोस्तों जो फोन है इसके अंदर भी कुछ कुछ चीज़ें बहुत शानदार सी हैं, जहां पे इसका जो सिक्सटी फोर मेगापिक्सल दोस्तों कैमरा सेटअप है वो आता है सिंगल टेक के साथ में, तो यहाँ पे Samsung ने अच्छा काम किया है। इसके अलावा यहाँ पे जो display है वो दोस्तों एक इन्फिनिटी ओ स्टाइल का display है जो कि एक सुपर एमोलेड स्क्रीन, तो मतलब Samsung का display भी आप जानते हैं कि बहुत ही अच्छा रहता है। साथ दोस्तों इस फोन की battery है छह हज़ार एम एच की, जो कि पच्चीस वॉट्स की फास्ट चार्जिंग के साथ में आती है। तो ऐसे में ये दोस्तों फोन की कीमत है उन्नीस हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये इसके सिक्स वन ट्वेंटी एट वेरियंट के लिए और इक्कीस चार सौ निन्यानवे रुपये इसके एट वन ट्वेंटी एट वेरियंट के लिए। तो मतलब Samsung ब्रांड को देखते हुए, जहाँ पे दोस्तों हमको मालूम है कि वो कोई भी ऐसा एक्स्ट्रा नॉनसेंस ऐप्स नहीं मिल रही हैं और एक सिक्योरिटी को लेकर दिमाग में थोड़ा पीस ऑफ माइंड रहता है, तो डेफिनेटली मैं कीमत सही कहूँगा। हाँ, थोड़ी ज़्यादा लग सकती है क्योंकि Samsung ने इस बार वापस से एक्सिनोस 9611 को यूज़ किया, जो कि शायद और बेहतर हो सकता था। तो ये है कहानी M31s की। लेकिन वैसे कम से कम मतलब मेरी नज़र में पर्सनली अगर मुझे एक फ़ोन लेना हो जहाँ पे मुझे सिर्फ बेंचमार्क्स या सिर्फ स्पेसिफिकेशन से इतना फ़र्क नहीं पड़ता है, तो मैं डेफिनेटली पोको हो या for that matter Realme 6i हो या Redmi Note 9 वगैरह हो, उसको छोड़ के M31s को चूज़ करूँगा, जहाँ पे एटलीस्ट मेरे को मालूम है कि हाँ मैं एक रेप्यूटेड ब्रांड के अंदर अपना पैसा इन्वेस्ट कर रहा हूँ। तो ऐसे में दोस्तों खैर ये थी कहानी इन्हीं 10 फोन्स की। बातें बहुत ज़्यादा होगी भैया, लगातार बोल बोल के मतलब मेरे तो लगता है अभी पानी पीना पड़ जाएगा बहुत सारा। बट एनीवेज उम्मीद है कि आपको भी पसंद आया होगा। वैसे दोस्तों आप मुझे बताओ कि आपको इन सभी फोन्स में से सबसे ज़्यादा पसंद कौन सा आया इसी महीने जो लॉन्च हुए हैं, और आपका क्या है कहना इन्हीं सब फोन्स के बारे में। तो दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। देखने के लिए आपको धन्यवाद। मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सारा सुझाव हो तो आप नीचे कमेंट करना मत भूलिएगा। अगर आपने वीडियो को लाइक शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए और चैनल को Subscribe करना बिल्कुल ही मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना ऐसी वीडियोज लेके आता रहता हूँ। तो फिलहाल वीडियो में इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।